तो न्यूज़ है दोस्तों एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी से संबंधित न्यूज़ है। Warming beyond borders, Amazon deforestation heats up Tibet say newly study. ठीक है, एक रिपोर्ट आई है दोस्तों, एक अध्ययन आया है और इस अध्ययन के आधार पर अगर हम बात करें तो ये अध्ययन क्या बता रहा है, ये अध्ययन बता रहा है कि अमेज़न के जो वन है, इन अमेज़न के वनों में जो वृक्षों की कटाई हो रही है, यानी कि जो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, उसके चलते तिब्बत जो है वो आपका गर्म हो रहा है, ऐसा बताया जा रहा है। अमेज़न अगर इसके बारे में बात करें तो ये आपको साउथ अमेरिका में नजर आएगा, ठीक है, और तिब्बत इसकी बात करें तो ये एशिया में नजर आएगा। यानी कि साउथ अमेरिका में होने वाली गतिविधि जो है वो क्या कर रही है, एशिया को प्रभावित कर रही है। ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही भयावह भयावह ये रिपोर्ट है और जो कि इस रिपोर्ट को लेकर हम चर्चा करेंगे। क्या कहा गया इस रिपोर्ट में, इन सभी पे बात करेंगे। इस रिपोर्ट में ये कहा जा रहा है कि अमेज़न के जो वर्षा वन है उसमें वनों की जो कटाई है वो सीधे तिब्बत के तापमान को जो है वो प्रभावित कर रही है। तिब्बत के तापमान, अमेज़न के वन, अमेज़न के वनों के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो सबसे पहले हम लोग कुछ चीज़ों को देख लेते हैं और उसके पहले एक प्रश्न हम देख लेते हैं कि आपको इस पे प्रश्न कैसे बन सकते हैं। एक प्रश्न आपको देखने को मिल रहा है जो कि 2013 में अगर हम बात करें तो यूपीएससी ने जो है ये प्रश्न पूछा था, यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने यह प्रश्न पूछा था। इस प्रश्न को देखिए और इस टॉपिक के अंत में हम लोग जो है इस पर चर्चा करेंगे। प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है? भौगोलिक विशेषताएं और क्षेत्र के आधार पर एबी सेनी का पठार, Atlas पर्वत, गुयाना उच्च भूमि या ओंका वांगो द्रोणी। ये आपके सामने चार ऑप्शन दिख रहे हैं। क्षेत्र दिख रहा है अरब, उत्तर पश्चिम अफ्रीका, दक्षिण पश्चिम अफ्रीका और पैटागोनिया। आपको जो है इस सेशन के अंत तक जो है इसका रिप्लाई करना है कि इसमें सही क्या है। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट्स इसको देख रहे हैं वो फटाफट जो है उसका रिप्लाई कीजिएगा। चलिए हम लोग आ जाते हैं टॉपिक पे। आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं दोस्तों, ये आपको जो है ये ग्लोब नजर आ रहा है और इस ग्लोब में आप ये देख रहे हैं साउथ अमेरिका है। तो हम लोग चलते हैं साउथ अमेरिका और आपके स्क्रीन पर ये साउथ अमेरिका नजर आ रहा है और जो पीली पट्टी आपको ये पीली रेखाएं जो नजर आ रही हैं ये पूरी की पूरी रेखाएं हैं, इसको कहा जाता है अमेज़न बायोम का क्षेत्र। ठीक है, दूसरा आपको जो ये हल्का सा ब्लूइश टाइप का अगर हम कहें तो ये जो आपको कलर नजर आ रहा है, ये आपका जो रेखाएं नजर आ रही हैं ये आपकी अमेज़न बेसिन का जो है वो क्षेत्र है। ठीक है, चलिए थोड़ा सा और भी अमेज़न को जानें। तो अमेज़न को जानने के क्रम में आपको दो चीजों को ध्यान रखना है। अमेज़न के पश्चिम में अगर आप बढ़ रहे हैं, यानी कि अगर हम बात कहें कि साउथ अमेरिका के पश्चिम में हम बढ़ रहे हैं तो हमें यहाँ पैसिफिक ओशियन यानी कि अगर हम बात करें तो हमें यहाँ प्रशांत महासागर देखने को मिलता है। ये सारे के सारे टॉपिक को आपको ध्यान में समझना है और ध्यान में समझते हुए इसको को रिलेट करना है। अपने सारे मित्रों के साथ एक बार क्लासेस के लिंक को आप शेयर कर दीजिए और पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो है वो बने रहिए। कॉपी पेन अपने साथ रखिएगा, मैप भी अपने पास रखिएगा। और ये आपको पूर्वी क्षेत्र में अगर आप बात करें तो आपको अटलांटिक महासागर का जो है विस्तार देखने को मिल रहा है और पश्चिम का जो क्षेत्र है वो आपका प्रशांत महासागर का जो है वो विस्तार आपको देखने को मिल रहा है। देख रहे हैं। चलिए अब थोड़ा सा और बात करते हैं। हमने कहा कि वृक्षों की कटाई कहाँ हो रही है? अमेज़न वाले क्षेत्र में। प्रभाव कहाँ पड़ रहा है? तिब्बतन प्लेटू पर। आपके स्क्रीन पर ये देखिए, ये इंडिया नजर आ रहा है, ये फिजिकल मैप है आपका, ठीक है। और आप देख रहे हैं कि तिब्बत प्लेटू की अगर हम बात करें, तिब्बत के पठार, अब तिब्बत के पठार पर अगर किसी प्रकार से प्रभाव पड़ रहा है तो क्या भारत की जलवायु पे भी इसका प्रभाव पड़ेगा? ये तो हम बात करेंगे ही, लेकिन इसके अलावा अगर हम बात करें तो भारत के जलीय क्षेत्रों पर भी प्रभाव पड़ेगा, ये भी एक बात है। दोस्तों तिब्बत की पठार के बारे में बात करें तो भारत में बहने वाली दो प्रमुख नदियों की अगर हम बात करें, एक नदी जिसको हम लोग जो है वो सिंधु के नाम से जानते हैं, ठीक है, और दूसरी नदी जिसको कि हम ब्रह्मपुत्र के नाम से जानते हैं, तो ये दोनों नदियां जो हैं ये उद्गम कहाँ होती हैं? तो ये तिब्बत के क्षेत्र में उद्गम होती हैं। यानी कि अगर ये प्रभाव पड़ रहा है तो कहीं ना कहीं भारत पर इसके प्रभाव क्या मिलेंगे, ये भी आप समझ रहे हैं। अब एक बात और भी समझना है, ब्राजील, माफ कीजिएगा, अमेज़न बेसिन और यहां से लगभग 15,000 किलोमीटर की दूरी पर आपको देखने को मिल रहा है तिब्बत। दूरी है 15,000 किलोमीटर, लेकिन प्रभाव आपको देखने को मिल रहा है। और इस रिपोर्ट में यही सारी के सारे बारे में बात की गई है कि किस प्रकार से जलवायु में हो रहे परिवर्तन जो हैं वो इतनी दूरी होने के बाद भी जो है वो प्रभावित कर रही हैं, 15,000 किलोमीटर की दूरी को भी प्रभावित कर रही है। इसका अर्थ ये है कि हमें जो अब समझना होगा, हमें विश्व के जलवायु को जब समझना होगा तो हमें सीमाओं को पार करके जो है वो विचार करना होगा और देशों को जो है वो आपस में सहयोग करने की आवश्यकता है। क्यों? क्योंकि जब तक एक अंतर्राष्ट्रीय लक्ष्य और सहयोग के साथ हम कार्रवाई नहीं करेंगे तब तक हमारे लिए समस्याएं जो हैं वो सॉल्व नहीं होंगी। ठीक है, चलिए और भी आगे बढ़ते हैं। अब अपने स्क्रीन पर आप देख रहे होंगे दोस्तों, ये आपको नजर आ रहा है अ, पूरा का पूरा जो है वो साउथ अमेरिका का जो है मैप आपको नजर आ रहा है। इस साउथ अमेरिका में आपको ये जो पीली रेखाएं, ये ऐसे खींची हुई पट्टी नजर आ रही है दोस्तों, इस पट्टी को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप लोगों ने Geography में जरूर पढ़ा होगा, मैपिंग सेक्शन में जो जरूर पढ़ा होगा, ये क्या है? ये आपका एंडीज पर्वतमाला है। कौन सी पर्वतमाला है? ये है दोस्तों आपका एंडीज पर्वतमाला, ये आप देखने को आपको मिल रहा है। ठीक है, दूसरा अगर हम बात कर रहे हैं तो ये पूरा ग्रीन का ग्रीन जो आपको बेल्ट नजर आ रहा है, ये आपका अमेज़न का जो है वो बेसिन है। ये आपको जो नजर आ रहा है ये आपका rainforest एरिया है। ठीक है, ये आपको जो देखने को मिल रहे हैं यहाँ देशों की अगर हम बात करें तो अमेज़न के विस्तार के बारे में बात करें, ठीक है, तो हम देख रहे हैं कि अमेज़न की आवश्यकता क्यों है, तो कार्बन सोखने वाले जंगलों पर जो है वो खतरा है, और लगभग अगर हम बात करें तो 30 साल में 9 देशों द्वारा जो उत्सर्जित कार्बन हो रहा है उसको अमेज़न जो है वो क्या कर ले रहा है, सोख ले रहा है। ब्राजील में अमेज़न वर्षा वनों का, कर, का करीब अगर हम बात करें तो 60% हिस्सा, और आप जानते हैं कि इसको पृथ्वी का फेफड़ा भी कहा जाता है, यानी लंग्स ऑफ अर्थ के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। लेकिन फिर से हम अपने टॉपिक पे आ रहे हैं, जो कि टॉपिक क्या है कि अमेज़न के जो वर्षावन हैं उस पे बढ़ते तापमान का जो फर्क जो है, जो प्रभाव जो है वो किस पे दिख रहा है, तिब्बत पे बर्फ पिघल रहा है, ठीक है ना। अब अमेज़न के बारे में अगर हम बात करें तो ये आपको पता है कि ये साउथ अमेरिका है, और तिब्बत की बात करें तो जस्ट इसके विपरीत अगर हम बात करें तो वो आपको एशिया में देखने को मिला है, ठीक है ना। लेकिन दोनों की अगर हम बात करें तो जलवायु के दृष्टिकोण से दोनों जो है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसके ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है। और भी चीजों को हम देखेंगे तो अमेज़न वर्षावन अगर हम बात करें तो इसको धरती का ऑक्सीजन सेंटर जो है वो कहा जाता है, ये आपके लिए जानकारी है। अमेज़न वर्षावन अगर हम बात करें तो हम लोगों ने पहले ही बात किया कि दक्षिण अमेरिका में है। क्षेत्रफल अगर हम बात करें तो लगभग 55 लाख वर्ग किलोमीटर में जो है इसका विस्तार देखने को मिलता है, और ये धरती का सबसे विविध ट्रॉपिकल वर्षावन है, सबसे ज्यादा डाइवर्सिटी वाला एरिया जो है ये आपको देखने को मिल रहा है, जो कि आपके स्क्रीन पर है। फटाफट एक बार कमेंट कर दीजिए और अपने सारे मित्रों के साथ जो है वो क्लासेस के लिंक को जो है वो शेयर भी कर दीजिए कि सभी जो हैं इसका लाभ उठाएँ, ठीक है। सभी के साथ जो है शेयर कर दीजिए, अपने सारे मित्रों के, के साथ जो है शेयर कर दीजिए कि सभी का सभी जो है वो इसका लाभ उठाएँ। काफ़ी इंपॉर्टेंट सेशन है आप लोगों के लिए, है ना, तो इसका नुकसान बिल्कुल नहीं होना चाहिए, ठीक है। फटाफट जो है सभी मित्रों के साथ, है ना, फटाफट शेयर कीजिए, सभी के सभी जो है इसका लाभ उठाएँ। और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ही जरूर दबा दीजिए कि आपको कोई भी क्लासेस जो है वो मिस ना हो, हर क्लासेस का जो है वो आपको समय पर जो है वो लाभ मिलता रहे, है ना। तो बेल आइकन जरूर दबा दीजिए, अपने मित्रों के साथ जो है वो क्लासेस के लिंक को जो है वो शेयर भी कर दीजिएगा। उम्मीद है कि आप सभी को मेरी आवाज़ जो है वो सुस्पष्ट रूप से आ रही होगी, है ना, सभी को आ रही होगी, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। तो हम लोगों ने क्या बात किया, ये हमने अमेज़न के वर्षावन के बारे में, ट्रॉपिकल का मतलब है उष्णकटिबंधीय। अब एक नज़र में हम थोड़ा सा अमेज़न को और भी समझ लेते हैं आपके स्क्रीन पर। तो एक नज़र में आप क्या देख रहे हैं कि दुनिया के 9 देशों में जो है वो अमेज़न के जो जंगल हैं वो फैले हुए हैं। दुनिया का सबसे बड़ा वर्षावन जो है वो अमेज़न को कहा जाता है। घने और लंबे पेड़ों की वजह से जमीन तक जो है वो धूप की पहुंच जो है वो नहीं हो पाती है। यहाँ पर कई प्रजातियों के जहरीले कीड़े जो है वो पाए जाते हैं। यहाँ के जंगल में 3000 से अधिक मकड़ियों की प्रजाति जो है वो पाई जाती है। यहाँ पर पाई जाने वाली टारा टुंगला मकड़े इंसान की जान ले सकती है। यहाँ पर रहने वाले आदिवासियों का बाहरी दुनिया से कोई संबंध नहीं है। ये अतिरिक्त जानकारी आपके स्क्रीन पर अमेज़न से संबंधित दिख रही है। और भी अतिरिक्त जानकारी क्या है, कौन-कौन से देश में अमेज़न का विस्तार आपको देखने को मिलेगा, तो अगर हम बात करें तो इक्वाडोर में आपको देखने को मिलेगा, कोलंबिया में आपको देखने को मिलेगा, वेनेजुएला में आपको देखने को मिलेगा, गुयाना में आपको देखने को मिलेगा, सूरीनाम ईस्ट में जो है आपको देखने को मिलेगा, फ्रेंच गुयाना में जो है आपको देखने को मिलेगा, ब्राजील में आपको देखने को मिलेगा, पेरू में आपको देखने को मिलेगा और बोलीविया में आपको देखने को मिलेगा। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो इन दस देशों में जो है वो आपको क्या है इसका विस्तार देखने को मिल रहा है। ठीक है, अब कहा क्या जा रहा है? कहा यह जा रहा है कि इन दस देशों में जो अमेज़न का विस्तार दिख रहा है, इस अमेज़न वर्षावनों में जो है वो पेड़ों की कटाई जो है वो धड़ल्ले से हो रही है, बहुत तीव्र गति से जो है वो पेड़ों की कटाई जो है हो रही है और पेड़ों की कटाई जो हो रही है उसके बाद ये स्थिति आपको अमेज़न के वर्षावनों की देखने को मिल रही है। ठीक है ना। अब पेड़ों की जो कटाई हो रही है, इस पेड़ों की कटाई का कारण क्या है? तो सड़क का निर्माण है। ठीक है, अब इन सारे चीजों के चलते हम क्या देख रहे हैं कि इन क्षेत्रों में जो तापमान है वो तापमान में हमें क्या देखने को मिल रही है, वृद्धि देखने को मिल रही है। और यही आशंका जताई जा रही है कि भविष्य में अगर इसी प्रकार से रहा तो अमेज़न में होने वाला पर्यावरण में जो बदलाव है वो अपने आप में एक बहुत बड़ी समस्या जो है बन के उठेगी। साथ में यह भी प्रश्न उठाया जा रहा है कि विश्व के अन्य हिस्सों पे इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ये भी एक बहुत बड़ा प्रश्न है। लेकिन उसके अलावा अगर हम और भी थोड़ा सा और बात करें तो थोड़ा सा और भी हम देख लेते हैं कि अमेज़न के जो हैं, आपको याद होगा दोस्तों जब मैंने इस टॉपिक को स्टार्ट किया था तो उसी समय में आपको क्या कहा था कि पूरब में हमें कौन सा देखने को मिल रहा है, तो पूरब में हमें अटलांटिक महासागर जो है वो देखने को मिल रहा है। पश्चिम में क्या देखने को मिल रहा है, तो पश्चिम में हमें प्रशांत महासागर का क्षेत्र देखने को मिल रहा है। ठीक है ना, पूरब और पश्चिम के बारे में आप लोग को आइडिया जो है वो लग गया है। अब अटलांटिक महासागर में क्या हमें देखने को मिलता है, ये कौन सा क्षेत्र है, तो हमने कहा कि ये उष्णकटिबंध का क्षेत्र है और उष्णकटिबंध का क्षेत्र मतलब ऐसा क्षेत्र जहां सूर्यताप जो है वो भरपूर मिलता है। सूर्यताप भरपूर मिलने का मतलब है कि रेट ऑफ इवापोरेशन यानी कि वाष्पीकरण की गति जो है तीव्र, आपका जो दर है वो क्या होगा, तीव्र होगा। वाष्पीकरण का दर अगर तीव्र होगा कहां, अटलांटिक महासागर से, तो आपको क्या देखने को मिलेगा कि यहां से जो है वो बादल जो है उनका निर्माण जो है भरपूर होगा। चलो भैया बादल का निर्माण हो गया भरपूर। दूसरा चीज, अमेज़न के वर्षावनों के बारे में हमने कहा, टॉपिक को जब डिस्कस कर रहे थे तभी हमने कहा कि ये क्या है, आपका पृथ्वी का लंग्स यानी कि फेफड़ा कहा जाता है, अर्थ, लंग्स ऑफ अर्थ के नाम से, पृथ्वी के फेफड़े के नाम से जाना जाता है। और विश्व में सबसे ज्यादा कार्बन सिंकी यानी कि कार्बन सोखने की क्षमता जो है वो इसी अमेज़न वर्ष के बारे में के पास है, ये भी हमने चर्च बात किया। अब पूरब से चलने वाली हवा से बादल जो है वो क्या होते हैं, जंगल की ओर जो है वो छा जाते हैं। पूरब से चलने वाली हवा का अर्थ क्या है, पूर्वा पवनें आपको जो है इस क्षेत्र में आपको देखने को मिलती हैं। अब यहां से आप क्या देख रहे हैं, आप लोगों ने भूगोल में मेरे साथ पढ़ा हुआ है, एक तरफ तो आप वाष्पीकरण पढ़ रहे हैं, दूसरी तरफ आप क्या पढ़ते हो, आप पढ़ते हो वाष्पोत्सर्जन। वाष्पोत्सर्जन यानी कि वाष्पीकरण की ही एक प्रक्रिया जो हो कि आपको कहां देखने को मिलती है, पेड़ पौधों से होने वाली मिलती है। अब यहां आपको जंगल बहुत ज्यादा देखने को मिल रहे हैं, जंगल बहुत ज्यादा देखने को मिल रहे हैं, यानी कि अगर हम बात करें तो फिर से हम बात कर रहे हैं क्या कि वाष्पोत्सर्जन के कारण यहाँ वनस्पतियों से जो है वो फिर से आपको क्या देखने को मिलते हैं, बहुत ज्यादा आपको भाप की मात्रा जो है वो बढ़ती हुई नजर आती है। चलो बेटा यहाँ तक हमने देख लिया। इसके अलावा हम क्या बात कर रहे हैं, हम लोगों ने जब इसकी चर्चा की थी तो हम लोगों ने क्या कहा था कि दक्षिण अमेरिका के पश्चिम में एक पर्वतमाला है जिसका नाम हमने क्या रखा था, बताया था आपको, एंडीज पर्वतमाला है। अब ये एंडीज पे जैसे पहुंचती है अमेजन से, ठीक है ना, तो एंडीज पर तो अब क्या हो रहा है, पर्वतों के ऊपर चढ़ रही है। अब पर्वतों के ऊपर चढ़ रही तो क्या करेगी, पूर्वी तट के ऊपर जो है वो क्या कर रही है, आपकी वर्षा कर रही है। और ये पूर्वी तट पर होने वाली वर्षा क्या करती है कि अमेजन के क्षेत्र में जितनी नदियां हैं इन नदियों को क्या करती है, जल की प्राप्ति कराती है। और ये आपको क्या देखने को मिलेगा कि अमेजन की नदियों में जल अगर प्रवाहित हो रही है, अमेजन की नदियों में अगर जल मिल रहा है तो उसका सबसे बड़ा सोर्स क्या है, यही वाष्पोत्सर्जन और वाष्पीकरण की प्रक्रिया है। एंडीज पर्वत उसमें क्या कर देती है, सहायता देती है। यहां तक आपको समझ में आया। थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं। अमेजन के अगर बारे में बात करें तो एक हेक्टर, एक हेक्टर का मतलब क्या होता है, एक फुटबॉल का जो ग्राउंड होता है उसको हम क्या कहेंगे, एक हेक्टर का क्षेत्र कहेंगे। एक हेक्टर के क्षेत्र में अगर हम बात करें तो क्या-क्या प्रजातियां अमेजन में मिलती हैं, क्योंकि हमने कहा है विश्व में सबसे ज्यादा विविधता अगर हमें कहीं देखने को मिलती है तो अमेजन के वनों में मिलती है। कारण क्या है, वृक्ष इतने ज़्यादा घने होते हैं कि सूर्य का जो है वो ताप आपकी ज़मीन तक नहीं पहुंच पाता है और इसके चलते आपको बहुत छोटे-छोटे जीव भी जो है वहाँ देखने को मिलते हैं। ये हम लोगों ने बात किया था। अब अमेजन के एक हेक्टेयर क्षेत्र में क्या-क्या मिलेगा आपको, तो लगभग अगर हम बात करें तो काफ़ी सारी प्रजातियां मिलती हैं, जिसमें 310 पेड़ों की प्रजातियां आपको पाई जाती हैं, छियानवे प्रकार के एपीफाइट्स जो मिलते हैं, ठीक है, 160 जो है वो पक्षियों की प्रजातियां मिलती हैं, 33 जो है वो उभयचर की प्रजातियां मिलती हैं, 22 जो है वो सरीसृप प्रजातियां मिलती हैं। एक अरब अगर हम बात करें तो इनवर्टिब्रेट्स जो कि मिट्टियों में जो आपके छोटे-छोटे जो जीव होते हैं वो आपको देखने को मिलते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो 44 प्रकार की मछलियां जो है यहाँ पाई जाती हैं, 10 प्रकार के प्राइमेट्स की प्रजातियां आपको देखने को मिलती हैं। समझ रहे हैं? तो समझिए कि केवल 90 मीटर के क्षेत्र में जो है वो आपको इतनी ज्यादा प्रजातियां जो हैं वो आपको देखने को मिल रही है। सभी को गुड मॉर्निंग है, सभी का स्वागत है। अपने सारे मित्रों के साथ क्लासेस के लिंक को जो है वो शेयर करते रहिए। न्यूज जो है डाउन टू अर्थ से लिया गया, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एनवायरमेंट एंड इकोलॉजी के हिसाब से भी इंपॉर्टेंट है। और पिछले सप्ताह की अगर हम बात करें, क्योंकि आज का टॉपिक क्या है, most important current issue of the week, तो most important current issue of the week को जो मैं वो कवर कर रहा हूं आपके साथ और बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कैसा लग रहा है जरूर अपना कमेंट करते रहिए, अपना कमेंट जो है बताते रहिए, ठीक है। अब फिर से मैं आ जाता हूं टॉपिक पर। डाउन टू अर्थ ने जब इस न्यूज़ को जब कवर किया है तो उसने क्या कहा है कि ये जिस प्रकार से हम क्या देख रहे हैं, जिस प्रकार से अमेजन के वर्षा वनों को की कटाई हो रही है और ये स्थिति हमें देखने को मिल रही है, इसका विश्व के अन्य हिस्सों पर भी बहुत ज़्यादा प्रभाव मिल रहा है। चीन का एक विश्वविद्यालय है दोस्तों, जिस विश्वविद्यालय का नाम क्या है, बीजिंग नॉर्मल यूनिवर्सिटी। अब बीजिंग नॉर्मल यूनिवर्सिटी के द्वारा जो है एक रिपोर्ट आई है, एक रिसर्च आई है और इस रिसर्च में क्या कहा गया है कि पिछले 40 साल के अगर हम डाटा देख रहे हैं तो पिछले 40 साल के डाटा में हमें क्या दिख रहा है कि पैंसठ हजार से अधिक उप क्षेत्रों में हम तापमान में बदलाव देखते हैं। और इसका पता क्या हुआ कि इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि अमेजन में जो किसी भी प्रकार का अगर कुछ हो रहा है तो उसका प्रभाव विश्व के अन्य देशों में भी पड़ रहा है, ठीक है। एक चीज और भी ध्यान रखना होगा, जब इसका अध्ययन किया गया तो इस अध्ययन में जो है वो पूरे विश्व में अगर हम बात करें तो कुछ आपको टिपिंग एलिमेंट्स देखने को मिले। आपके दिमाग में प्रश्न होगा कि सर ये टिपिंग एलिमेंट्स क्या होते हैं? दोस्तों टिपिंग एलिमेंट्स का मतलब समझ लीजिए कि एक ऐसा अंक या एक ऐसा कोई आप डाटा रख लीजिए या ऐसा कुछ एक पॉइंट्स रख लीजिए जिस पॉइंट्स में अगर कोई भी बदलाव होगा तो इसका जो है वो प्रभाव आपको दूसरे क्षेत्रों पे भी देखने को मिलेगा। हमारे विश्व में अगर हम बात करें तो आपको ये जितने भी नाम नजर आ रहे हैं ये सारे के सारे जो है वो टिपिंग पॉइंट्स हैं। ये टिपिंग पॉइंट्स कैसे प्रभाव देते हैं? अब जैसे मैंने कहा अमेजन का rainforest, ठीक है ना, अगर अमेजन के रेस्ट फॉरेस्ट में कोई प्रभाव पड़ेगा तो विश्व के इन क्षेत्रों में भी आपको प्रभाव देखने को मिलेगा। जैसे अमेजन के rainforest में हमने क्या देखा कि वर्षा के वनों की कटाई शुरू हुई, तापमान कहाँ बढ़ा, आपका बोरियल फॉरेस्ट यानी कि तिब्बत के क्षेत्र में जो है वो आपको देखने को मिला। ऐसे ही अगर हम बात करें और ये कहा जा रहा है कि इसका प्रभाव क्या देखने को मिल रहा है, लगभग चार डिग्री सेल्सियस के आसपास जो है वो आपको तापमान में वृद्धि कहाँ देखने को मिल रही है। अमेजन में पेड़ काटा गया और तिब्बत के क्षेत्र में जो है वो चार डिग्री सेल्सियस के आसपास पर हमें क्या देखने को मिल रहा है कि आपको तापमान में वृद्धि देखने को मिल रही है। और भी ध्यान रखिएगा, अब आप अपने मैप पे देख रहे हैं कि कुछ ऐसे ही टिपिंग पॉइंट्स आपको क्या नजर आ रहा है। ये आपको नॉर्दर्न एक्सपेंशन यानी कि आपको क्या नजर आ रहा है कि बोरियल फॉरेस्ट नजर आ रहा है, ठीक है। आर्कटिक विंटर सीस आइस जो है वो वाला क्षेत्र दिख रहा है, बोरियल परमाफ्रॉस्ट वाला एरिया दिख रहा है, लेब्राडोर सब पोलर एरिया जो देखने को मिला है। कुल मिलाकर आप देखिए अपनी स्क्रीन पर Atlantic Mediterranean overturning circulation, West African monsoon, low latitude coral reefs के ऊपर क्या प्रभाव पड़ेगा, ईस्ट एंटार्क्टिक जो भी आपके बेसिन है, ईस्ट एंटार्क्टिक आइस शीट है, वेस्ट एंटार्क्टिक आइस शीट है, एक्स्ट्रा पोलर माउंटेन ग्लेशियर्स हैं। तो कुल मिलाकर ये कहा जा रहा है कि अगर किसी भी प्रकार से पृथ्वी के किसी भी टिपिंग पॉइंट पर कोई भी असर पड़ता है तो पृथ्वी के अन्य जगह के जलवायु पे भी परिवर्तन पड़ेगा। इसलिए इस रिपोर्ट को जब लिखा गया तो उसमें यही कहा गया कि अगर आप जलवायु परिवर्तन के बारे में थोड़े से भी सजग हैं तो आप अपनी सीमाओं को पार कीजिए, है ना, और सीमा पार करके आपको सोचना तो पड़ेगा मेरे दोस्त, है ना, नहीं सोचोगे तो गड़बड़ा जाएगा मामला। ठीक है, क्लियर है दोस्त, चले आगे बढ़ते हैं। अब ये क्लाइमेट टिपिंग पॉइंट्स और कौन-कौन से हैं, और भी इसमें थोड़ा सा इमेज में और भी बताया गया है, जैसे कि अमेज़न rainforest, ठीक है, दूसरा बोरियल फॉरेस्ट, ठीक है, आप देखिए कहाँ कहाँ है बोरियल फॉरेस्ट, कहाँ का, ये आपको north america का बोरियल फॉरेस्ट एक नंबर पे आपको ये नजर आ रहा है, ठीक है। दो नंबर पे आर्कटिक सी आइस आपको ये क्षेत्र देखने को मिल रहा है, ठीक है। तीन नंबर पर अटलांटिक सर्कुलेशन, ठीक है, तो तीन नंबर पे आप देखिए ये क्षेत्र आपको देखने को मिल रहा है। चार नंबर पे बात करें तो बोरियल फॉरेस्ट ये आपको देखने को मिल रहा है। अगर कहीं भी होगा तो इस क्षेत्र में आपको क्या देखने को मिलेगा कि वनों में जो है वो आग जो है वो लगने की घटनाएं आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है ना, ठीक है। ग्रीनलैंड आइस शीट छह नंबर पे अगर हम बात करें तो अगर तापमान में कोई परिवर्तन हुआ तो यहां से जो बर्फ जो है वो पिघलने लगेगा, ठीक है। सात नंबर की अगर हम बात करें परमाफ्रोस्ट, तो यहां हम क्या देखेंगे कि जो परमाफ्रोस्ट है ये क्या हो जाएगा, आपका मेल्ट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। आठ नंबर की अगर हम बात करें तो आठ नंबर क्या देखने को मिल रहा है, अच्छा परमाफ्रोस्ट का मतलब क्या है कि पृथ्वी का भूमि का वह स्थान जो कि बर्फ हमेशा साल भर आपको जमा हुआ नजर आएगा, ठीक है ना।
इसके अलावा अगर हम बात करें आठ number west Antarctic ice sheet वाला एरिया जो है, यहाँ हम क्या देखेंगे कि आइस शीट जो है वो आपका, ठीक है। नौ नंबर की बात करें तो विल्कल्स बेसिन आपको नजर आएगा, ये क्षेत्र है विल्कल्स बेसिन का, कहा यह जा रहा है कि यहाँ से भी आइस जो है वो लॉस होने लगेगा। तो आप देख रहे हैं कि आपके पृथ्वी पर ये टिपिंग पॉइंट्स नजर आ रहे हैं और इस टिपिंग पॉइंट का कहीं ना कहीं जो है वो पृथ्वी के अन्य क्षेत्रों पर आपको प्रभाव देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं, ठीक है। अब थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए हमें और भी क्या समझना है। अब ये कहा जा रहा है कि अमेज़न का जो जलवायु है उसका जो अधिकतम तापमान है उसका प्रभाव हमें कहाँ देखने को मिलेगा, तो तिब्बत के जलवायु पर इसका प्रभाव जो है वो देखने को मिलेगा, ठीक है ना। कहाँ? तिब्बत के जलवायु पर जो है वो इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। यानी कि साफ शब्दों में अगर हम बात करें तो अमेज़न अगर गर्म होता है तो तिब्बत भी साथ साथ में जो है वो गर्म हो रहा है, लेकिन अमेज़न में अगर बारिश हो रही है तो इसका विपरीत संबंध हमें तिब्बत पे देखने को मिलेगा। अगर अमेज़न में अधिक बारिश होगी तो तिब्बत में बर्फबारी जो है वो कम होगी, जिसका मतलब ये है कि अमेज़न के तापमान के बढ़ने और घटने का प्रभाव हमें तिब्बत पर देखने को मिलेगा, ठीक है ना। अमेज़न वर्षा वनों के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो अमेज़न का वर्षा वन में एक चीज़ और भी देखेंगे और आपको याद होगा कि टेम्परेचर को लेकर जो है पेरिस एग्रीमेंट जो है वो 2015 में हुआ था, जहां टेम्परेचर को जो है वो लेकर बात हुई थी कि किस प्रकार से आपको क्या करना होगा कि तापमान को नियंत्रण करने की आवश्यकता होगी। 2015 का पेरिस क्लाइमेट समिट जो हुआ था इस पर इस पर चर्चा जो हुई थी, ठीक है। अब हम लोग अमेज़न के वर्षा वनों के बारे में थोड़ा सा और भी चर्चा कर लेते हैं, जो अतिरिक्त जानकारी है वो आपके साथ साझा कर लेते हैं, जिससे कि आपको और भी ज़्यादा ईजी हो जाए। तो अमेज़न के वर्षावन के बारे में हम लोगों ने बात किया था, पहले ही बताया था कि दक्षिण अमेरिका में है, पचपन लाख वर्ग किलोमीटर में है, tropical rainforest है, ठीक है। और यहाँ अगर हम बात करें तो कुल मिलाकर ये क्षेत्र अगर हम बात करें तो ये पूरा का पूरा जो है वो छः लाख वर्ग किलोमीटर के आसपास, पचपन लाख, ठीक है, साठ लाख के आसपास जो है, और ये उष्णकटिबंधीय क्षेत्र है। और भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिण दोनों में अगर हम बात करें तो भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिण में अगर हम देखें तो 28 डिग्री नॉर्थ और 28 डिग्री साउथ तक जो है इसका विस्तार देखने को मिलता है। उम्मीद है कि बात को समझ में आपको आ रहा है। यहाँ अधिकतम वर्षा की अगर हम बात करें तो 200 सेंटीमीटर तक जो है वो आपको रेनफॉल जो है वो देखने को मिलेगा, अधिकतम वर्षा जो है वो देखने को मिलेगा। तापमान के बारे में अगर हम बात करें दोस्तों तो यहाँ का जो टेम्परेचर है, यहाँ का टेम्परेचर जो है वो 20 से लेकर 35 डिग्री सेल्सियस के आसपास जो है वो आपको साल भर में देखने को मिलेगा, ठीक है ना। और इसके अलावा बात करें तो इस तरह के जो वन है जो कि आपके अमेजन के वन मिलते हैं वो आपको एशिया, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका, मध्य अमेरिका, मैक्सिको और कई प्रशांत द्वीपीय क्षेत्र में पाए जाते हैं। ब्राजील के अगर कुल क्षेत्रफल की अगर हम बात करें तो लगभग 40 परसेंट हिस्सा जो है आपका अमेजन का क्षेत्र है। उत्तर गोयाना हाईलैंड्स के बारे में बात करें, क्योंकि हम लोगों ने एक मैप के माध्यम से जो है वो देखा भी था, मैप के माध्यम से जो है हम लोगों ने जो है इस चीज़ को समझा भी था। तो एक बार मैं मैप से फिर से आपको दिखा देता हूं कि अमेजन का जो विस्तार है वो कौन कौन से नौ देश हैं, आपके स्क्रीन पर आपको देखने को मिल रहा होगा और इस हिसाब से आप समझ रहे होंगे। तो सबसे ज़्यादा विस्तार आपको कहाँ देखने को मिल रहा है, तो ब्राजील में। तो कुल मिलाकर अगर हम बात करें तो अमेजन का लगभग चालीस परसेंट विस्तार आपको कहाँ देखने को मिल रहा है, ब्राजील में देखने को मिल रहा है।
ठीक है, इसके अलावा आपको क्या देखने को मिल रहा है, तो आप देख रहे हैं कि आप ये गुआना का क्षेत्र आपको देखने को मिल रहा है, है ना, गुआना हाईलैंड्स। पश्चिम में आपको क्या देखने को मिल रहा है, तो आप लोगों ने मैप में देखा था कि यहाँ आपको एंडीज पर्वत का जो है वो विस्तार देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा क्षेत्र देखने को मिल रहा है। इसके अलावा आप क्या देख रहे हैं कि पूरब में ये जो है वो अटलांटिक महासागर से जो है ये पूरा का पूरा क्षेत्र जो है वो घिरा हुआ है। फिर से हम अपने प्रश्न पे आ जाते हैं जिस पर हम लोगों ने चर्चा की थी। तो प्रश्न भैया आपकी स्क्रीन पर ई रहा, कहाँ गवा भैया, हाँ ई रहा प्रश्न। प्रश्न आ गया आपके स्क्रीन पर, आपको बताना था राइट आंसर क्या है। प्रश्न था 2013 UPSC ने प्रश्न पूछा था, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित है। ठीक है, एबिसिनी का पठार अरब, Atlas पर्वत उत्तर पश्चिमी अफ्रीका, गुयाना उच्चभूमि दक्षिण पश्चिमी अफ्रीका, ओंका वांगो द्रोणी पैटागोनिया। ठीक है, अब दोस्तों जिन्होंने कहा बी वो सभी के उत्तर जो है वो सही हैं। अब एबिशियन का पठार के बारे में बात करें दोस्तों तो ये आपके उत्तर पश्चिमी अफ्रीका में इसका विस्तार देखने को मिलता है। उत्तर पश्चिमी अफ्रीका का मतलब जो है ये आपका इथोपिया के क्षेत्र में जो है इसका विस्तार देखने को मिलता है। कहाँ मिलता है? इथोपिया के क्षेत्र में। समुद्र तल से अगर हम बात करें तो इसकी ऊंचाई जो है वह 1388 मीटर के आसपास जो है वो आपको देखने को मिलेगी। ठीक है, अब इसके बारे में और भी बात करें तो हमने कहा उत्तर पश्चिम अफ्रीका यानी कि Atlas पर्वत की अगर हम बात करें जो कि आपका अफ्रीका में आप देखने को मिलेंगे, तो Atlas पर्वत जो है वो उत्तर पश्चिमी अफ्रीका के पर्वतों की जो है वो क्या है, एक श्रृंखला है जो आमतौर पे दक्षिण पश्चिम से अगर हम बात करें तो दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की तरफ यानी कि इस डायरेक्शन में आपको चलते हुए नजर आएगी, है ना। साउथ वेस्ट से अगर हम बात करेंगे, ठीक है ना, तो साउथ वेस्ट से अगर हम बात करेंगे तो नॉर्थ ईस्ट की तरफ अगर इस तरह से देखें तो ये आपको Atlas पर्वत जो है वो आपको विस्तार जो है वो आपको अफ्रीका में देखने को मिलेगा। ठीक है ना, तो अगर हम बात करें तो इसमें अगर हम बात करें इस क्षेत्र में तो आपको अफ्रीका में देशों की बात करें तो मोरक्को है, अल्जीरिया है, ट्यूनीशिया है, ये सारे देशों के बीच में जो है ये सीमा बनाता है। ठीक है, तो ये आपका रहा ये जानकारी। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये पहला न्यूज़ रहा आप लोगों के लिए, कैसा लगा जरूर बताइए, जिसमें हम लोगों ने चर्चा की आपके साथ।